वोटिंग शिक्षा के नाम पे होने चीए, जो अच्छी शिक्षा दे उसको वोट मिलना चीए, जो हिंदू और मिसल्मान को बाटे उसको वोट नहीं मिलना चीए आज पूरे दिली के सभी दिली सरकार के स्कूलों में पीटियम हो रही है, सभी पेरेंट्स अपने बच्चों से मिलने के लिए आ रहे हैं, पिछले कुछ वर्षों से ये सरकारी स्कूलों में पीटियम का सिल्सला शुरू किया है, पहले प्राइवेट स्कूलों में तो होती लेकिन सरकारी स्कूलों में नाम मात्र के लिए कागजों में हुआ करते थी, लेकिन अभी अच्छली जब से शुरू किया है तो पेरेंट्स भी बहुत खुश हैं, टीचर्स भी बहुत खुश हैं, दोनों को एक दूसरे से मिलने को मौका मिलता है और बच्चे की प्रोग्रे में जादा इंट्रेस्ट लेते हैं, उसकी स्कूलिंग में जादा इंट्रेस्ट लेते हैं, उनको पता होता है कि हमारा बच्चा कैसा कर रहा है, तो मैं आज बहुत खुश हूँ, आज कि स्कूल में आया था, मैं देखने के लिए पेरेंट्स से मिलने के लिए और पेरेंट तो मैं क्या वताउंगा वो क्याते हैं कि पेरेंट टीचर मीटिंग मीटिग मीटिंग बात नुका नहीं किये उन्होंने कोशिश की थी रोकने की पेरेंट टीचर मीटिंग को लेकिन ये अच्छी बात नहीं है कम से कम स्कूलिंग में एजुकेशन में बच्छों की पढ़ाई में तो राजनीती नहीं करने चाहिए आज देखिए अच्छी मीटिंग सब रही है सारे कितने पेरेंट साहिम है सो पेरेंट्स तो आना चाहते हैं तो फिर वह क्यों रोखना चाहते हैं वोग मुझे तो समझे हैं तो देखिए भी एपने जडिये और देखिए प्लेटिक्वान थिल्टिसाइज आनु अद्धिफी और सब्सक्राइख्यों के बच्छे भी बढ़ रहे हैं मुसल उसके भी बच्चे पड़ रहे हैं यही तो अच्छी राजनीती है वोटिंग शिक्षा के नाम पर होने चाहिए जो अच्छी शिक्षा दे उसको वोट मिलना चाहिए जो हिंदू और मसल्मान को बांटे उसको वोट नहीं मिलना है